हेलो दोस्तों, welcome back to our channel Chem Affinity. So दोस्तों, जगदीश चंद्र Bose Institute, ठीक है, जो कोलकाता में है, तो इन्होंने अपना जो Short term training internship है जून टू अगस्त के लिए, ठीक है, इनके लिए अपना नोटिफिकेशन निकाल दी है। तो इनके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले अगर तुम मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपनी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। दोस्तों, अगर तुम हमारी चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो हमें बहुत ज़्यादा मात्रा में मोटिवेशन मिलती है वीडियो बनाने की और आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करने की। हम इस चैनल पर बहुत सारा informative videos regarding your IIT JAM counselling, CCMN counselling, admission in IISERs, ठीक है, और एमएससी या फिर BSc में Internship जो जो होते हैं, जॉब्स रिलेटेड अपडेट्स जो हम आपको अपना जो कम्युनिटी टैब है वहाँ पर प्रोवाइड करते रहते हैं। तो हम आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो उनके लिए दोस्तों आप हमारी, हमको सपोर्ट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते। तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आया है, ठीक है, ये जो आपका internship होने वाला है ये आप सब देख सकते हैं, जून टू अगस्त होने वाला है, सिक्स से एट वीक्स का ये प्रोग्राम है। और ये life sciences, physical sciences and chemical sciences, ठीक है, life science, physical science and chemical science, ठीक है, इन तीनों स्ट्रीम के बच्चे डिफरेंट यूनिवर्सिटीज के अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, उनका एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, तो आप यहाँ पर साफ देख सकते हैं, student who are pursuing masters degree, ठीक है, एमएससी, एमटेक या फिर M integrated masters programme in their fourth year and bachelor students भी अप्लाई कर सकते हैं, बट कंडीशंस ये है कि उनको इंस्पायर फेलोशिप या फिर केवीपीवाई फेलोशिप या फिर एनटी को, कोई नेशनल स्कॉलरशिप अगर हम कहें, ठीक है, इन इन स्कॉलरशिप के अंदर, इन इन अवार्ड्स के अंदर वो पढ़ते हैं तो दोस्तों वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, यह यहाँ पर सब देख सकते हैं। तो इसके साथ और भी एक आपको एलिजिबिलिटी फिलअप करना है आपकी स्कूल में, ठीक है, आपकी क्लास टेन या फिर इंटरमीडिएट प्लस टू में, ठीक है, आपकी seventy five percent overall marks होना चाहिए। एंड आपकी ग्रेजुएशन में अगर आप अभी मास्टर्स कर रहे हैं, परस्यू कर रहे हैं, तो आपकी ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए, ठीक है। अगर आप अभी ग्रेजुएशन की फाइनल ईयर में हैं मान लो, तो आपकी लास्ट सेम तक आपकी सिक्सटी परसेंट ओवरऑल मार्क्स होना मैंडेटरी है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको एक लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लगेगा, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं वो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन का जो फॉर्मेट वो भी मैं आपको बता जाऊंगा, तो वीडियो को दोस्तों एंड तक जरूर देखना, ठीक है। इनको अप्लाई कैसे करना है, मतलब क्या-क्या फॉर्म फिलिंग करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। फॉर्म फिलिंग के प्रोसीड्योर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है उस लिंक पे जाइए और अप्लाई कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीट इनटेक कैपेसिटी, ठीक है, number of 20 students may be accepted for short term training, ठीक है, 20 स्टूडेंट्स को मैक्सिमम लिया जाएगा इस internship को करने के लिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो लास्ट डेट आप देख सकते हैं, ठीक है, फिफ्टींथ मई है लास्ट डेट, और जो list of candidate selected list है वो 25 मई अनाउंस कर दिया जाएगा इनकी वेबसाइट पर, ठीक है। और ट्रेनिंग आपको स्टार्ट होगी फर्स्ट जून से, आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा, अगस्त तक आपकी ट्रेनिंग चलेगा 6 से 8 वीक्स की। अगर आपकी कोई इस फॉर्म को फिलअप करने की, इस मतलब ये जो शॉर्ट टाइम internship के रिलेटेड अगर कोई क्वेरीज है तो आप इस जो यहाँ पर एक मेल आईडी दिया हुआ है, इस मेल आईडी पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो ये जो अपना जो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन जो आप एचओडी से जनरली आप लेंगे तो अच्छा होगा, कोशिश कीजिएगा कि अपनी एचओडी से ये लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लीजिए, ठीक है। ये जो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन का ये फॉर्मेट है दोस्तों, इस फॉर्मेट पे ही आपको लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लेना है। तो अब मैं आपको फॉर्म फिलिंग के कुछ चीज दिखाऊंगा। तो जब आप इस जेसी बोस का इंस्टीट्यूट का जो वेबसाइट का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो पर क्लिक करने के बाद आप इसकी रजिस्ट्रेशन की रजिस्ट्रेशन में आ जाओगे, ठीक है। रजिस्ट्रेशन में आने के बाद आप यहाँ पर अपना नेम डाल देना, ठीक है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना ईमेल आईडी, एड्रेस, नेशनलिटी, ये सब आप डाल दोगे, ठीक है। तो उसके बाद अपना एडुकेशन जो है वो डालना होगा दोस्तों, ठीक है। आप यहाँ पर साफ देख सकते हैं जो अपना टेन प्लस टू का, यहाँ पर टेन का, क्लास टेन का, क्लास टेन प्लस टू का, बैचलर्स का, मास्टर्स का, ठीक है। आप यहाँ पर सब्जेक्ट एरिया, आप अपनी यूनिवर्सिटी का नाम, आपकी जो एग्रीगेट मार्क्स है या फिर सीजीपीए ग्रेड है वो आप यहाँ पर डालेंगे। अगर आप कोई फेलोशिप अगर आप पाए हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज मैं जो बताने जा रहा हूं दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी यहाँ पर करियर गोल्स या फिर स्टेटमेंट ऑफ पर्पस लिखना है, ठीक है। कि यहाँ पर एक करियर गोल्स, आप रिसर्च अगर आप इस प्रोजेक्ट में, इस internship के कर रहे हैं तो आप एक चीज मास्ट लिखना दोस्तों कि हमें रिसर्च में जाने का बहुत इंटरेस्ट है, ठीक है, रिसर्च में जाने का बहुत इंटरेस्ट है। तो ऐसा कुछ अच्छा अच्छा बात लिखना है, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस लिखना कि आप जिस के मान लो आप केमिस्ट्री में कर रहे हो किसी फील्ड में, तो नैनो पार्टिकल्स में आप लिखना कि मुझे केमिस्ट्री का जो नैनो पार्टिकल्स का जो ये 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 सब कुछ है, मुझे ये अच्छा लगता है, ठीक है। तो ये सब कुछ बातें लिखना, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस लिखना अच्छे से। उसके बाद लेटर ऑफ रिकमेंडेशन ये जो फाइल आप एचओडी से पाओगे वो लिख देना। उसके बाद यहाँ पर टिक मार्क देके सबमिट कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यही था हमारा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कर देना और चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर देना और हमें थोड़ा सपोर्ट करना दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।